दोस्तों सामसंग ने अपनी गैलक्सी M सीरीज फोन लांच करके स्मार्टफोन इंड्रेस्ट्री में एक तरीके से तहलका समाच आ दिया जिहां दोस्तों दस से पंदरह हजार के प्राइस रेंज में अगर हम बात करें तो सामसंग अभी काफी टकड़ दे रहा है बहुत सारे स्मार्टफोन को बात यहां पर हम करेंगे सामसंग M20 और एसू जैनफोन मैक्स प्रो एम टू दोनों का कंपैरेजन देखेंगे दोनों में क्या क्या हमीं फीचर्स मिल रहे है देखने को यह सारी चीजे आज हम बात करेंगे तो मैं रही वर्मा आपका स्वागत करतो हमारे चैनल F1 टेक सपोर्ट पे तो चली देखते हैं क्या है इन दोनों फोन में बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले डिस्प्ले साइज की जिहां दोस्तों Asus Zenfone Max Pro M2 जिसका डिस्प्ले साइज है 6.26 Full HD IPS डिस्प्ले जिहां दोस्तों IPS डिस्प्ले इसमें आपको देखने को मिल जाएगा बात करते हैं गर Samsung M20 के डिस्प्ले के बारे में तो यह आपको 6.3 Full HD डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा but the bad thing is कि इसमें आपको TFT डिस्प्ले देखने को मिलेगा जिहां दोस्तों M2 में आपको इस डिस्प्ले है प्लस Gorilla Glass 6 का प्रोटेक्शन भी आपको देखने को मिलेगा लेकिन Samsung M20 में आपको TFT डिस्प्ले देखने को मिलेगा जो कि मुझे बहुत ही बुरा लगा दोस्त जियां बात करते हैं अगर इसकी वेट की दोनों फोन 5000 इमेज बैटरी पावर्फूर बैटरी है नो डाउट लेकिन Asus Zenfone Max Pro M2 इसका वेट अगर हम बात करें तो यह 168 ग्राम का है जी हाँ दोस्तों 168 ग्राम लेकिन अगर हम बात करें Samsung M20 के बारे में तो इसका वेट अगर आप देखेंगे तो यह 186 ग्राम का है जो कि वेट थोड़ा आपको हेवी है तो यह दोनों फोन जो है 5-6 इमेज बैटरी के साथ तो आते हैं लेकिन सबसे हलका फोन है Asus Zenfone Max Pro M2 चार्जर की बात करते हैं USB Type-C यह आपको देखने को मिल दाएगा Asus में नहीं है Samsung M20 में आपको देखने को मिल दाएगा जी हाँ दोस्तों Samsung M20 में आपको USB Type-C देखने को मिल दाएगा प्लस फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी है लेकिन Asus Zenfone Max Pro M2 में फास्ट चार्जिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी उसमें आपको 10W कर चार्जर है Micro USB Port है उसे से आपको काम चलाना पड़ेगा जी हाँ दोस्तों बात कर लेते हैं Operating System OS की दोनुई फोन Box Pack में आपको मिलेगा और यू 8.1 लेकिन Stock Android सबसे important चीज है Stock Android आपको सिरफ Asus Zenfone Max Pro M2 में देखने को मिलेगा जी हाँ दोस्तों M2 जह Stock Android के साथ आता है जो कि बहुत ही अच्छा है सच्वानी मैंने उसे यूज़ किया है और मैंने दोनुँ फोन को यूज़ किया है सामसंग को भी यूज़ किया है इसुस को भी यूज़ किया है सामसंग थोड़ा सा लैग होता है दोस्तों जी हाँ अभी सायद उसमें बहुत सारे बग्स हैं जिसको फिक्स करना बागी है एंड्रोइड पाइक अपडेट आपको एसुस जैंफो मैक्स प्रो एंटू में बहुत ही जल देखने को मिलेगा बट सामसंग में भी कोई कंफर्मेशन नहीं है कि कभ आपको पाइक अपडेट मिलेगा बात कर लेते हैं कर नौज की जिहां दोस्तों सामसंग के नोज में नहीं आपको फ्लास है लेलिडी फ्लास है नौटिफीकेस प्रणाव कि देखने को नहीं मिलेगा को अपको उस प्समें देखने को नहीं मिलेगा बट अपको सार्य चीज अब लेएल किन उसयों डिन एसू Zenfone Max Pro M2 तीन वेरियंट में आता है जहां दोस्तों फरस्ट तीन जीवी चार जीवी सिक्सीपी लेकिन आपको सैमसंग जो है स्रिप तो ही वेरियंट में आएगा तीन जीवी और चार जीवी प्राइस की अगर हम बात करें तो सैमसंग जो है तीन जीवी वाला जो वेरि अर्फ़ोचे में परोल्वर में जहीं आएगा वहीं हम बात करें येशू Zenfone Max Pro M2 की तो इसका तीन जीवी वाला वेरियंट हमें मिलता है बारह जाहानॉसे नियां बैंट 7 जिवी वाला वेरियंट हमें मिलेगा 13992 रुपह में जबकि 6 जीवी वाला वेरियंट हमें देख में देखने को मिलेगा पब जी खेलिए गेमिंग करिए कुछ भी कीजिए कोई दिक्कत नहीं होने वाले हैं दोस्तों पर्ट सामसंग M20 एक्षण प्रोसेसर 7904 जो कि मैं थोड़ा डल मानता हूं अगर एसू जैनफों मैक्स प्रो का प्रसेसर का अगर हम बैंचमार्क अगर देखेंगे तो उसमें बहुत ही आगे चलता है एसू जैनफों मैक्स प्रो एम टू और सैमसंग M20 जो है वो थोड़ा पीछे हो जाएका कैमरा की बात कर लेते हैं दोस्तों कैमरा के अगर हम बात कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करके और सब्सक्राइब करके भी कैमरा के बारे में जान सकते हैं चलत चली कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं यह जैनफों मैक्स प्रो एम टू जो है वह आता है बारा प्लस पांच मेगा पिक्सल रेर कैमरा के साथ लेकिन अगर हम बात करें सामसंग यहां पर आपको तेरह प्लस 5 मेगा पिक्सल रेर कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन इसका उल्टा देखिए दूस्तों फ्रंट कैमरा के अगर हम बात करें तो एम ट्वंटी एट मेगा पिक्सल कैमरे के साथ आता है वहीं एसूस जैनफोन मैक्स प्रो एम टू करें दोनों सेम हैं इकोल कभी M20 आगे निकल जाता है कभी M2 आगे निकल जाता है लेकिन दोस्तों फ्राइंट फ्रेसिंग कैमरा के अगर हम बात करें तो एसुस जेनफोन मैक्स प्रो एंटू थोड़ा पढ़िया है जीहां दोस्तर वीडियो रिकॉर्डिंग के बात करें तो एसुस जेनफोन मैक्स प्रो एंटू के बारे में और आप कौन सा लेना पसंद करेंगे यह आप अपने हिसाब से देख लिजिए थोड़ा एंटू महेंगा है बट उस हिसाब से उसका प्रफॉर्मस प्रफॉर्मस प्याच्छा एंसा नहीं है कि एकदम बेकार फोन है बट कुछ-कुछ ची इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा बट मेरी राय में अकर माने तो दूनों फोन बैस्ट है पसंद आपको करना है तो मैं रही और्मा फिलाल आप से इजाज़त चाहूंगा अकर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और अपना ओपीनियन हमें कमेंट के द्वारा जवर दे तो तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरा